नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है, जै श्री राम, जै बागेश्वर धाम, जै जै हनुमान आपको सफलता हासिल होगी, दोस्तों, हमारे तंत्र प्रशस्त्र और ज्योतिश शास्त्र में लौंग को बहुत ही उत्तम बताया गया है, और कहा जाता है कि लौंग का उपाय यदि सही दिन पर सही मुहूर्थ पर कर लिया जाए, तो यह कभी भी विफल नहीं जाता है, लौ लौंग को बहुत सी पूजा पाठ में भी प्रयोग किया जाता है, वह बहुत सी पूजा पाठ में यदि लौंग का प्रयोग ना किया जाए, तो उन पूजा पाठों को पूरी से संपन्न नहीं माना जाता है, दोस्तों, जहां पर लौंग आपके स्वास्थे के ये बहुत बहुत ही अच्छी मानी गई है। दूसरी तरफ जोतिश उपायों में भी लॉंग को बहुत ही कारगर माना गया है। कहा जाता है लॉंग का सही उपाय किसी भी व्यक्ति की बंद किस्मत के ताले को तुरंत ही खोल सकती है। लॉंग के उपाय बहुत ही आसान होते हैं। बस आपके जीवन में लॉंग के उपाये से सुख सम्रिध्धि में वृद्धि होती है। दोस्तों लॉंग के उन उपायों के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। जिन उपायों के बारे में धर्म, शास्त्र, तंत्र, शास्त्र और कई तरह के शास्त्रों में लिखा हुआ है और दोस्तों यकीन मानिए यह उपाय बहुत ही आसान से उपाय है जिनको यदि आप करते हैं तो आपके जीवन में आप भी तरह की समस्या में फंसे हुए हो जो हमारे धर्म शास्त्र में लिखा हुआ है चारों और से आपके पास धन खीचा हुआ चला आएगा जौब की तैयारी करकर के ठक है जौब नहीं लग रही थी तो अवश्य ही आपकी जौब भी लग जाएगी इसी तरह से आपका बंद पड़ा व्यापार भी चल पड़ेग और आपकी जो भी मनोकामना होगी लौंग के उपाय से वह पूरी हो जाएगी बस इस लौंग के उपाय को आपको शनिवार के दिन दो या चार मिनट निकाल करके करना है भगवान शनिदेव महाराज जी के आशीरवाद से आपकी जो भी मनोकामना होगी वो अवश्य ही तो पूरी सक्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दे और कॉमेंट बॉक्स में लिख दे जैशानी देव और दोस्तों एक काम कीजिएगा कॉमेंट बॉक्स में अपनी राशी डालना मत भूलिएगा ताकि आपकी राशी के अनुसार हमको कोई भी ऐसा उपाय चलता है जिसे उपाय से आपको कोई लाब तो वो हम आपको रिपलाई के माध्यम से आपके कॉमेंट में आकर के बता देंगे इसलिए दोस्तों वीडियो लाइक कर दीजिए और फिर अपनी राशी कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा तो दोस्तों एक बात का जरा ध्यान रखिएगा ये जो लॉंग के हम आपको उपाय बताने वाले हैं ये बहुत ही अचूप उपाय है बहुत ही आसान उपाय है किन्तु आपको इस बात का विशेश करके ध्यान रखना होगा लॉंग के उपाय कर गलत किये जाए तो इनका हमको दुश प्रभाव देखना पड़ता है क्योंकि तंत्र शास्त्र में एक बात साफ साफ कही गई है कि लॉंग के उपाय बहुत सोच समझ के करना चाहिए इसका लाब तुरंत मिल जाता है इसका रिजल्ट भी तुरंत मिल जाता है किन्तु लॉंग के उपाय को गलत मुहूर्थ पर करने पर इसका दुश प्रभाव को देखने को मिलता है देखिए दोस्तों एक बात को समझ लीजिए जैसे भगवान गणेश जी हो गए भगवान विश्णु जी हो गए दुरगा जी हो गए भगवान हनुमान जी महाराज हो गए भगवान शिव जी हो गए इन सब की पूजा में लॉंग का उपाए अवश्य ही किया जाता है ये जितनी भी हम आपको उपाए बताने आ रहे हैं उपाएं को करने की एक मुहूर्थ है तो गलत तरीके से मत कीजिएगा एक बात को समझ लीजिए दोस्तों यदि आप किसी पंडित किसी अस्ट्रोलजर किसी तांत्रिक के पास जाते हैं और उससे पूजा पाठ या उपाए करवाते हैं तो उसका जो आपको मिलता है वो थोड़ा रुक रुक के मिलता है किन्तु किसी उपाए को किसी पूजा पाठ को आप खुद ही करेंगे उस पूजा पाठ को आप खुद ही सिद्ध कर देंगे तो उसका लाब आपको तुरंत ही मिल जाता है उसका लाब हजारों गुना आपको मिलता है तो दोस्तों ये जो लॉंग के उपाय है तो बड़े आसान से उपाय किन्तु इनको क्रिया अनुसार आपको सही मुहूर्थ पर करना होगा और एक बार यदि इन उपायों को आप करते हैं तो इन उपायों को करने के पश्चात आप पीछे मत देखना इसलिए दोस्तों यदि आप अपने जीवन में गरीबी परेशानी इन सब चीजों से मुक्ति पाना चाहते हैं इस वीडियो को बिना भगाय अंत तक अपने ही नहीं अपने पूरे परिवार के भले के देखिएगा चलिए दोस्तों आपको हम एक एक करके उपायों के बारे में बताते हैं किन्तु निवेदन है आपसे कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है वीडियो को लाइक कर दें सबसे पहला उपाय जो है वो है शत्रू से मुक्ती पाने का उपाय दोस्तों आप भी जानते हैं कि आज का समाज ऐसा समाज जब एक सादा जीवन भी जी रहे होते हैं तब भी आपके अडोसी पडोसी नाते रिष्टेदार आपसे जलने लग जाते हैं और आपके खिलाफ शड़यंत्र करते हैं आप प्लान बनाते हैं कि किस तरीके से आपको नुकसान पहुँचाते हैं तो दोस्तों आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है आपको बस यहां करना है कि लगातार पांच शनिवार किसी भी शनिमंदिर जाइए शनिमंदिर जाने के पश्चात आपको वहाँ पर आपको बस एक दिया जलाना है सरसों के तेल का और उसमें बस एक लॉंग डाल देनी है इतना यदि आप पांच शनिवार भी कर लेते हैं तो मान के चलिए शानी देव महाराज की वो कृपा आपको प्राप्त होगी कि जो भी शत्रू आपके पीछे पड़ा हुआ था वो कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा क्योंकि दोस्तों जिस व्यक्ति को भी शानी महाराज जी का आशीरवात प्राप्त हो जाता है दोस्तों उस व्यक्ति के लाखों शत्रू उसके पीछे खड़े हो वह उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते दूसरा उपाय है दोस्तों घर से नेगटिव शक्तियों को समाप्त करने का ना वो महा उपाय जो आपको हम बताना रहे हैं तो दोस्तों इस उपाय को बहुत ध्यान से सुनिएगा मा आपका जो घर है उसमें नेगटिव शक्तियां है काला जादू किसी ने करवाया बंधन करवाया है और आप इस चीज लॉंग से बहुत परिशान हो गए है और आप चाहते हैं इन तरीके की परिशानी से आपको मुक्ति मिल जाए तो दोस्तों किसी पंडित के पास पास जाने की जरूरत नहीं है ये उपाय आप खुद ही कर लीजिए और ये उपाय आपको करना है शनिवार की रात को आपको क्या क्या लेना है तो आप एक मिट्टी का बरतन चाहे पीतल का बरतन ले लीजिए परन्तु लोहे का मत लीजिएगा ठीक है अब आपको क्या करना है हम फिर से रिपीट कर देना दोस्तों देना है यदि आपने यह कर दिया तो आपके घर पर जो भी नेगेटिव शक्तियों का बांस था वो हमेशा हमेशा के लिए समाप्थ हो जाएगा यह शनिदेव जी के आशीरवाद से आपके घर की बरकत भी होगी उन्नती भी होगी तीसरा उपाए जो हम आपको बताने आ रहे हैं यह एक ऐसा उपाए है जिससे आपको हर तरह के कश्ट से मुक्ति मिल जाएगी जी दोस्तों आपको किसी ने धर लिया है जिसका आप इलाज करा करा के ठक है परन्तु उसका आपको कोई लाब नहीं मिल रहा है आप बहुत परेशान है तनाव ने घेर लिया है दिक्कतें आपके सामने खड़ी हुई है तो इसमें आपकी कौन मदद कर सकता है तो इसमें क देव महादेव का आपको आशीरवाद गिंतु उपाय को करने के लिए आपको लगातार पांच सप्ताह शनिवार के दिन किसी भी शिव मंदिर जाना होगा और पांच सप्ताह तक आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं। तामसिक भोजन का मतलब है शराब, मदिरा, धूमरपान इस पूजा को एक तरीके से तपस्या माना जाता है। इस जिस व्यक्ति ने भी किया है उसका शरीर स्वस्थ हो गया है उसको रोगों से मुक्ति मिल गई है और उसके जीवन में हर तरह की परेशानियां जो होती है वो स जाती तो आपको बस यही करना है कि शनिवार को नहाना है, धोना है, नहाने धोने के बाद दो लॉंग लेनी है। और किसी भी शिव मंदिर जाना है और इस दो लॉंग को भगवान शिव जी को उत्तर की तरफ खड़े हो करके अर्पित कर देना है और वहाँ पर आपको ओम महादेव का वो कृपा प्राप्त होगी वो प्राप्त होगा कि आप रोग मुक्थ हो जाएंगे आपके तनाव परेशानी दिक्कतों से जो आप जूज रहे थे परेशान थे आप इनसे मुक्थ हो जाएंगे और अभी तक आपने वीडियो को लायक नहीं किया है वीडियो को अब दोस्तों मान लीजिए आप क्या पहले व्यापार चल रहा था फिर व्यापार चलते बंद हो गया ठप पड़ गया और आप इस चीज से बहुत परेशान हैं तो इसमें एक बहुत आसान सा उपाय बताया गया है तो आप एक बात को ध्यान रखिएगा जो व्यापार में ह अच्छा चलेगा और आप बहुत ही उन्नती करेंगे अपने व्यापार के साथ तो बस यही करना है कि बुधवार के दिन गणेश भगवान जी के मंदिर जाना है गणेश भगवान जी के समक्ष आपको गाय के दूध से बना हुआ घी का दीपक जलाना है ये किसी भी पूटली को आपको ले करके आना है होने दुकान में मिट्टी के बरतन में या पीतल के बरतन में इसको जलाना है और इसका पूरा धुआ पूरी दुकान में दिखाना है जिससे आपकी दुकान में जो नजर लगी थी बाधाएं थी बंधन था वो समाप्थ हो जाएगा इस और दोस्तों आप लोग बहुत ही उन्नती करेंगे आखिरी उपाय है धन प्राप्ति का महा उपाय और यह जो भी व्यक्ति करता है उसको माता लक्ष्मी जी का वो वर्दान और वो आशीरवाद मिलता है जिसके पश्चात उसके जीवन में धन बंधी सारी परेशानियां समाब्द हो जाती है तो उपाय बड़ा सरलसा है आपको बस यही करना है दोस्तों शुक्रवार के दिन और ध्यान रखियेगा एक गुलाब में पांच लॉंग रखकर के माता लक्ष्मी जी को अर्पित करना है अब शनिवार की रात को उसी गुलाब किसी भी बहती हुई नदी में बहा दीजिए या किसी तालाब में बहा दीजिए और ये जो पांच लॉंग है इसको किसी लाल पोटली में रख लीजिए पांच शनिवार के पश्चात लाल पोटली में पच्चीस लॉंगे एकठा हो जाएंगी और इसी पच्चीस लॉंग को आपको अपनी तिजोरी में अलमारी में या धन स्थान में जहां से आप व्यापार वगएरह करते हैं वहाँ पर रख देना है दोस्तों आपके जीवन में जो भी धन संबंधित परेशानी थी वो समाप्त हो जाएगी और माता लक्ष्मी जी के आशीरवाद से अपने जीवन में बहुत ही उन्नती करेंगे दोस्तों यदि आपको हमारे द्वारा दी गई है जानकारी पसंदाई है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ जरूर शेयर करिए ना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, पुना आपसे भेंट होगी इसी प्रकार की जानकारी के साथ